जय हिंद दोस्तों। अगर आप एज अ सिटीज़न राजनीति को फॉलो करते हैं तो आपको एक चीज़ ज़रूर पता होगी राजनीति के बारे में कि राजनीति में कोई भी व्यक्ति किसी का भी सगा नहीं होता। मतलब अगर मौका मिले तो राजनीति में वो इंसान आपको उस हद तक गिरा सकता है जिस हद तक कि आप कल्पना भी नहीं कर सकते। अब इस समय पूरे भारत में कोरोना की लहर का कहर टूटा हुआ है। अब हालांकि मामले कम होना शुरू हो गए हैं, जिससे कि अंदाज़े ये लगाया जा रहा है कि आने वाले कुछ दिनों में कोरोना जो है बहुत हद तक अपना प्रभाव कम कर देगा। उसके बाद हम तीसरी लहर की तैयारी कर सकते हैं, जो कि शत प्रतिशत तौर पर आनी ही है। तो इस कारण से अब भारत में जो माहौल बन रहा है उसमें सीधी सी बात है, सरकार को बनाने गिराने के लिए तो हर कोई जोर लगाएगा ही। तो अब जो भाजपा के विरोधी हैं, जो नरेंद्र Modi के कट्टर विरोधी हैं, उन सभी को एक मौका मिल गया है कि इस कोरोना लहर का ठीकरा ये कहकर Modi के सर पर फोड़ दिया जाए कि भाई आपकी ही सारी गलकर्मियों की गलती है जिस कारण से ये सारी चीज़ें हो रही हैं और ये किसी की भी गलती नहीं है। अब इनकी जगह पे शायद कोई और विपक्ष होता तो वो भी यही करता, क्योंकि भारत में पक्ष विपक्ष का ये खेल बहुत पुराना है कि कोई त्रासदी को भी नहीं देखता, बल्कि बस सब भिड़ जाते हैं अपनी अपनी रोटी को सेकने में। अब यहाँ पर राहुल गांधी भी उसी ढर्रे पर चलते हुए नजर आए हैं और यही काम अब वो भी कर रहे हैं। देश में कोरोना से बिगड़े हालातों को लेकर कांग्रेस के नेता राहुल गांधी ने शुक्रवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर नरेंद्र Modi पर तीखा हमला बोला। राहुल ने कहा कि कोरोना की दूसरी लहर के लिए प्रधानमंत्री की नौटंकी जिम्मेदार है। वे कोरोना को समझ ही नहीं पाए। देश में जो डेथ रेट बताई गई वो झूठी बताई गई। सरकार को सच बोलना चाहिए और सरकार समझ नहीं रही कि उनका मुकाबला किससे हो रहा है। इस वायरस के म्यूटेशन के खतरे को समझना चाहिए। आप पूरे ग्रह को खतरे में डाल रहे हैं क्योंकि आप 97% आबादी पर वायरस का हमला होने दे रहे हैं और सिर्फ 3% लोगों को टीके लगाए गए हैं। पत्रकारों से बातचीत के दौरान राहुल ने सवाल किया गया कि क्या कांग्रेस शासित राज्यों में कोरोना से मौतों के गलत आंकड़े बताए गए। इस पर राहुल ने जवाब दिया कि मैंने कांग्रेस शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों से भी बात करी। मैंने उनसे कहा कि झूठ बोलने से उन्हें ही नुकसान होगा। मौतों के वास्तविक आंकड़े डिस्टर्ब कर सकते हैं, लेकिन हमको सच बोलना चाहिए। राहुल ने यह भी कहा कि भारत को दुनिया की फार्मेसी के तौर पर जाना जाता है, लेकिन Modi सरकार के आपराधिक कुप्रबंधन और वैक्सीन की गड़बड़ियों से आम भारतीयों का जीवन खतरे में पड़ गया है और अब वक्त आ गया है कि झूठ और धुंधले पर्दे और अक्षम सरकार के दिखावे से उनको आगे बढ़ना चाहिए। प्रधानमंत्री और सरकार से जवाब मांगा जाए, जो कि अपने कर्तव्य को भूल गए हैं और उन्होंने जनता को उसके हाल पर ही छोड़ दिया। कांग्रेस नेता ने कहा कि तेजी से बढ़ते कोरोना संक्रमण के बीच में सिर्फ वैक्सीनेशन ही बचाव है, लेकिन Modi सरकार की वैक्सीनेशन स्ट्रेटेजी कुप्रबंधन और गलतियों का खतरनाक कॉकटेल हो चुकी है। हमारी सरकार ने वैक्सीनेशन की योजना को लेकर अपना कर्तव्य भूल चुकी है और वैक्सीन को खरीद कर लेकर मतलब वो पूरी तरीके से बेखबर हो चुकी है। उसने जानबूझकर डिजिटल डिवाइड बनाया ताकि वैक्सीनेशन धीमी रफ्तार से हो। एक ही वैक्सीन को अलग-अलग कीमत पर क्यों बेचा जा रहा है, ये भी सरकार की मिलीभगत को दिखाता है। अब वैक्सीनेशन पर राहुल ने दो बड़ी बातें कही। पहली कि सरकार की सरकार की जो वैक्सीन को लेकर स्ट्रेटेजी है वो पूरी तरीके से फेल हो चुकी है।
उन्होंने कहा कि कोरोना से निपटने को लेकर चार तरीके, मतलब टेस्टिंग, ट्रैकिंग, ट्रीटमेंट और वैक्सीनेशन में से किसी भी सरकार के लिए 70 से 80 परसेंट लोगों को टीके लगवाना सबसे सही बात होती है, लेकिन सरकार ये अनुमान लगाने में ही विफल हो गई। कितने लोगों को वैक्सीन की ज़रूरत होगी, वैक्सीन के कितने डोज का ऑर्डर देना होगा, देश की अपनी वैक्सीन बनाने की क्षमता कितनी होगी, कितने वैक्सीन बाहर से मंगवाने होंगे या फिर ऑर्डर कौन देगा। Rahul ने कहा कि दूसरे देशों ने मई 2020 में ही वैक्सीन खरीदने के ऑर्डर देना शुरू कर दिए थे, लेकिन Modi सरकार ने भारत को नाकाम कर दिया। उसने वैक्सीन का पहला ऑर्डर जनवरी 2021 में दिया। सार्वजनिक जानकारी के मुताबिक Modi सरकार और राज्य सरकारों ने 140 करोड़ की आबादी और 18 साल से ऊपर के चौरानवे दशमलव पचास करोड़ लोगों के लिए अब तक सिर्फ उनचालीस करोड़ डोज ही ऑर्डर किए हैं। प्रमुख देशों में भारत की पर कैपिटा डोज खरीदना सबसे कम दिखाता है। अब इन सब दरों के बारे में Rahul गांधी ने बात करके ये बात तो बता दी कि क्या नाकामी है यहाँ पर Modi सरकार की, लेकिन इन सभी बातों को करने के बीच में शायद वो कांग्रेस शासित राज्यों के बारे में जो उन्होंने जानकारी दी उसको ठोस तरीके से प्रेजेंट करना भूल गए। जब पत्रकारों ने उनसे सीधे तौर पर पूछा कि भाई क्या कांग्रेस शासित राज्यों में आंकड़े सही बताए जा रहे हैं, इसको लेकर उन्होंने कोई भी सीधा साधा जवाब नहीं दिया, बल्कि उन्होंने ये कह दिया कि मैंने बोल दिया है मुख्यमंत्रियों को कि आप लोग सही आंकड़े दें। अब इसके बाद ये भगवान जानता है कि भाई वो लोग सही आंकड़े दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं, बस इतनी सी बात है। लेकिन हाँ, ये बात तौर सही तौर पर सामने आ गई है कि राजनीति अपना रंग कभी नहीं बदलती, चाहे समय अनुकूल हो या प्रतिकूल हो। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।